अस्सलाम वालेकुम students, hope you are all fine. आज का आप लोग का लेक्चर है ज्योग्राफिया का, क्लास सेवन्थ का। चैप्टर नंबर फर्स्ट है आपका physical state of the earth, ठीक है। फोर क्वेश्चन हमने कर लिए थे, आज हमने फिफ्थ शॉर्ट क्वेश्चन करना है। सबसे पहले कॉपीज़ पे अपनी डेट मेंशन करो। आज डेट है आपकी सेवन्थ अप्रैल। फिफ्थ क्वेश्चन है आपका, what is the meaning of ring of fire. Ring of fire mean मतलब आग की अंगूठी। Answer is the area all around Pacific plates is also known as ring of fire. यानी कि जो पैसिफिक प्लेट्स हैं हमारी, जो इंटरनल पार्ट्स ऑफ अर्थ में हमने पढ़ा था कि पैसिफिक प्लेट्स होती हैं, नॉर्थन अमेरिकन प्लेट्स होती हैं, साउथ अमेरिकन प्लेट्स होती हैं, इन प्लेट्स में से जो पैसिफिक प्लेट है उसके अराउंड जो एरिया होता है, उसके इर्द गिर्द जो एरिया होता है, वो सारा एरिया क्या है, रिंग ऑफ फायर यानी आग की अंगूठी। उसके बाद आप लोग फर्दर नेक्स्ट पेज पे आओ। फर्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन है आपका, explain the composition of earth's interior, यानी कि ज़मीन की अंदर की साख्त। ये जैसे कि आपको पिक्चर में नज़र आ रहा है, यही आपका लॉन्ग क्वेश्चन है, इसे आपने नीचे डिफाइन करना है, ठीक है। फर्स्ट पार्ट होता है क्रस्ट, यानी आउटर सरफेस, यानी सबसे ऊपर वाली सतह, सबसे ऊपर वाला हिस्सा। The surface of earth consist of water and dry land, यानी कि ये खुश्क और पानी से भरा हुआ ज़मीन का एक हिस्सा है। Its thickness is not uniform, इसकी जो थिकनेस है वो एक जैसी नहीं रहती। The upper more and less thick sphere of earth is known as crust, यानी कि जो सबसे ऊपर वाली और जो कम थिक होती है ज़मीन के उस हिस्से को क्या कहते हैं, क्रस्ट, मतलब सबसे ऊपर वाला हिस्सा, आउटर सरफेस। उसके बाद its thickness is between eight to forty kilometre. Crust is divided into two parts, crust के दो हिस्से होते हैं, जैसे कि हमें इस पिक्चर में नज़र आ रहा है कि क्रस्ट के दो पार्ट्स हैं। The upper part is known as continental crust, सबसे ऊपर वाले हिस्से को क्रस्ट के कॉन्टिनेंटल क्रस्ट कहेंगे। एंड the lower crust, और जो नीचे वाला पार्ट है उसको क्या कहेंगे, ओशनिक क्रस्ट। उसके बाद नेक्स्ट आपका सेकंड है मेंटल, यानी मिडल लेयर, सेंटर वाली लेयर। सबसे ऊपर क्रस्ट, उसके बाद मेंटल, मेंटल मतलब middle layer. Mantle is below the crust, below मतलब नीचे, ये एक ऐसा हिस्सा है जो कि क्रस्ट के नीचे होता है। It consist of two layers, इसकी दो लेयर्स हैं। Upper mantle is six seventy kilometre thick, और ये सिक्स सेवेंटी किलोमीटर तक थिक होता है। इन this layer, इस लेयर में most of the rocks are in molten state, इसमें जो जितनी भी लेयर्स हैं या रॉक्स हैं, यानी जितने पहाड़ वगैरह हैं, जितनी सख्त चीज़ें हैं, वो मोल्टन स्टेट है। Below the upper mantle is lower mantle which is hard and solid. इसका चाहे ऊपर वाला हिस्सा हो चाहे नीचे वाला हिस्सा हो, दोनों ही जो है वो बहुत ही सख्त हैं। It's mostly consist of iron, silicon and magnesium, और ये कुछ तीन तरह की धात होती हैं, ये उस पर मुश्तमिल है। Its thickness is Double two three zero kilometre, ठीक है, बाईस सौ तीस किलोमीटर तक थिक होता है। उसके बाद लास्ट कोर है, थर्ड वाला पार्ट है इसका कोर यानी इंटरनल पार्ट, इंटरनल पार्ट, ठीक है। सबसे पहले क्रस्ट आता है, फिर मेंटल और फिर कोर। जैसे कि आपको पिक्चर आप देखोगे तो सब आपको डिफाइन हो जाएगा। उसके बाद द स्फेयर प्रेजेंट यानी कि दायरा मौजूद है अंडर मेंटल, मेंटल के अंदर, जैसे कि हमें इस पिक्चर में नज़र आ रहा है ये दायरा बना हुआ है, ये बिल्कुल मेंटल के अंदर है। इज कॉल्ड कोर, इसको क्या कहा जाता है, core. It is also consist of two parts, इसके भी दो हिस्से हैं आगे से, external core and internal core, ठीक है। The thickness is double two five zero kilometre. Internal core is made of nickel and iron, और इसमें दो तरह की धात मौजूद होती हैं, name is nickel and iron. It is also known as NIF. This name is derive from the initial two letters of nickel and ferrous. Next page पे देखो, फ्यूरस का मतलब होता है आयरन, ठीक है। उसके बाद इंटरनल कोर इज सॉलिड, जो इंटरनल कोर है उसका वो सॉलिड है, मतलब सख्त है। It is the heaviest among all sphere, और वो हर कुर्रे से ज़्यादा जो है वो हैवियर है, यानी भारी है। Its thickness is twelve twenty kilometre, ठीक है। ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन था, फर्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन और फाइव वाला शॉर्ट क्वेश्चन किया है। ये दोनों आपने अपनी कॉपीज पे लिखने भी और याद भी करने। Thank you.